तो मिल रहे हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी spicy bites. तो नमस्ते दोस्तों, वीएस किचन में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पे देखिए मैंने ये चार स्लाइस लिए हैं ब्राउन ब्रेड की, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। तो इन ब्रेड के हम इस तरह स्लाइस कर लेंगे, चाहे तो आप चारों के एक साथ कर लें या एक एक कर दें। तो देखिए एक ब्रेड में से हम तीन हिस्से कर लेंगे इसके और इस तरह से हम इनके स्लाइस कर लेंगे। बहुत ही आसानी से और बहुत ही टेस्टी हमारी ये रेसिपी बन के रेडी होगी और बहुत ही फटाफट। तो लीजिए मैंने चारों ब्रेड के स्लाइस कट कर लिए हैं। तो अब हम करते हैं आगे की तैयारी। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें मैंने डाल लिए हैं ये जो हमने ब्रेड के पीस कट कर लिए थे, इनको हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे जब तक कि अच्छे से क्रिस्प ना हो जाएं। उतने ही डालिए जितने आराम से ये इसमें रोस्ट हो जाएं। गैस की फ्लेम यहाँ पे आप मीडियम रखें या लो रखें, तो उस पर आप धीरे धीरे इनको सेक लें। यहाँ पे किसी भी घी या ऑयल का यूज़ नहीं करना। तो देखिए इस तरह से ब्राउन हो जाए, हमने इतने क्रिस्प कर लेने हैं ये। देखिए इस तरह से एक साइड से क्रिस्पी हो गया। अब हम इनको साइड पलट पलट के सेक लेंगे। चलिए इतने ही करने थे, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो यहाँ पे उसी पैन में मैंने बटर ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे घी या ऑयल ले सकते हैं, पर बटर डालेंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच कलियाँ लहसुन की बारीक काट करके ली हैं और ये हरे प्याज का वाइट वाला हिस्सा है। तो इनको हम हल्का सा भून लेंगे बटर में, बस इतना ही। इसमें मैं डालूंगी आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो लीजिए बस हल्का सा हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये मैगी का मसाला पैकेट, तो इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आएगा और बहुत ही टेस्टी हमारा ये Snacks बन के रेडी होगा। इनको हम बटर में अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। देखिए, और अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने ब्रेड के स्लाइस क्रिस्प कर लिए थे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को आप मीडियम कर लें और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और बीच में हम डाल देंगे थोड़ा सा बटर और।
और इसे हल्की फ्लेम पे इस तरह से मिक्स कर दे ताकि जो भी सारा हमने मसाला रेडी किया है वो अच्छे से कोट हो जाए इन पे। देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल हमारे बन के रेडी हैं और इन्हें निकालेंगे हम एक प्लेट में। और अब मैं इसे सर्व करने जा रही हूँ। आप चाहे तो उसी टाइम पे हरा धनिया डाल सकते हैं, मैं ऊपर से डाल रही हूँ। आप चाहे तो ऊपर से इस पर मेयोनीज़ या सॉस डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे साइड में रख रही हूँ। इसके साथ बहुत ही टेस्टी और यम्मी सा हमारा ये Snacks लगेगा। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की रेसिपी कैसी लगी। तो कल फिर मिलेंगे। Take care, bye bye.